Quickias. Compose your dream.
दोस्तों, quickias में आपका स्वागत है। हमारे चैनल द्वारा सारे सब्जेक्ट की ncert आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही है। ये क्लास नाइन्थ ncert अर्थशास्त्र का चौथा चैप्टर है, भारत में खाद्य सुरक्षा। जो Food Security होती है, खाद्य सुरक्षा होता है, वो क्या होता है, वो कैसे काम करता है, पीडीएस सिस्टम किसे कहते हैं, न्यूनतम समर्थन मूल्य किसे कहते हैं और भारत में खाद्य सुरक्षा क्यों जरूरी है, इसके बारे में यहाँ डिटेल में बताया गया है। वीडियो को अंत तक देखिएगा, कहीं कोई डाउट होता है कमेंट करके पूछिएगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। ये क्लास नाइन्थ ncert का चौथा चैप्टर है इकोनॉमिक्स में भारत में खाद्य सुरक्षा। इससे जुड़े हुए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको बहुत अच्छे से हमें देखने की जरूरत है। ठीक है, लिखा है कि खाद्य सुरक्षा क्या है। ये क्वेश्चन मेंस में क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। तो जो भोजन होता है उसको अनाज होता है, उसे हम खाद्य कहते हैं। तो खाद्य सुरक्षा का अर्थ क्या है ये हमें जानना है। तो खाद्य सुरक्षा का अर्थ है सभी लोगों के लिए सदैव भोजन की उपलब्धता, पहुंच और उसे प्राप्त करने का सामर्थ्य। मतलब लोगों तक भोजन उपलब्ध हो जाए, आसानी से पहुंच हो जाए और वो सामर्थ्य रहे खाने में, भोजन प्राप्त करने में, उसे हम खाद्य सुरक्षा के नाम से जानते हैं। ये परिभाषा कई बार जो है पूछा भी गया एग्जाम में, इसलिए इसको बहुत अच्छे से देखने की जरूरत है। और ncert को जब हम पढ़ते हैं तो छोटे-छोटे शब्दों को हम समझ लेते हैं, इसलिए हमें बेसिक हमारी मजबूत हो जाती है। लिखा है, जब भी अनाज के उत्पादन या उसके वितरण की समस्या आती है तो सहज ही निर्धन परिवार इससे अधिक प्रभावित होते हैं। ठीक है, खाद्य सुरक्षा सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो है शासकीय सतर्कता और खाद्य सुरक्षा के खतरे की स्थिति में सरकार द्वारा की गई कार्यवाही पर निर्भर करती है। याद रखना, जो खाद्य जो सार्वजनिक सुरक्षा, ये सार्वजनिक वितरण प्रणाली होती है, शासकीय सतर्कता मतलब प्रशासन अच्छा होता है, और जो है खाद्य सुरक्षा के खतरे के से निपटने के लिए सरकार अगर तैयार रहती है, कार्यवाही करती है, तो खाद्य सुरक्षा आसानी से संभव की जा सकती है और सब तक भोजन भी पहुंचाया जा सकता है। ये चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, लिखा है खाद्य सुरक्षा क्या है। तो जीवन के लिए भोजन उतना ही आवश्यक है जितना कि सांस लेने के लिए वायु, लेकिन खाद्य सुरक्षा मात्र दो जून की रोटी पाना नहीं है, बल्कि इससे अधिक, अधिक सब, कहीं अधिक है। खाद्य सुरक्षा के लिए निम्नलिखित आयाम। तो खाद्य सुरक्षा के लिए क्या आयाम होना चाहिए, यही क्वेश्चन अगर आप आंसर लिख देंगे पॉइंट में तो आपको बहुत ज्यादा नंबर मिलेगा। तो लिखा है, खाद्य उपलब्धता का तात्पर्य देश में खाद्य उत्पादन, खाद्य आयात और सरकारी अनाज भंडारों में संचित पिछले वर्षों के स्टॉक से है। ये पहला पॉइंट। पहुंच का अर्थ होता है खाद्य पथ, मतलब खाद्य जो है, भोजन जो है, प्रत्येक व्यक्ति को मिलना चाहिए, जो नहीं मिल पाता है। सामर्थ्य का अर्थ होता है कि लोगों के पास अपनी भोजन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पर्याप्त और पौष्टिक भोजन खरीदने के लिए धन उपलब्ध हो, तो वो सामर्थ्य होगा तो अनाज आसानी से ले लेगा। सभी लोगों के लिए पर्याप्त खाद्य सुरक्षा हो, उपलब्ध हो, सभी लोगों के पास स्वीकार गुणवत्ता के खाद्य पदार्थ खरीदने की क्षमता हो और खाद्य की उपलब्धता में कोई बाधा नहीं हो, यही खाद्य सुरक्षा होता है। आगे लिखा है खाद्य सुरक्षा क्यों, मतलब हर टॉपिक से यहाँ क्वेश्चन बन सकता है और ऐसे ही क्वेश्चन मेंस में पूछे जाते हैं। लिखा है जो है समाज का अधिक गरीब वर्ग को तो हर समय खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त हो सकता है, परंतु जब देश भूकंप, सूखा, बाढ़, सुनामी और फसलों के खराब होने से पैदा हुई अकाल आदि राष्ट्रीय आपदाओं से गुजर रहा हो तो निर्धनता रेखा से ऊपर के लोगों की, की भी खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त हो सकते हैं। तो याद रखना, खाद्य सुरक्षा इसलिए आवश्यक है, मतलब भोजन को, अनाज को स्टॉक में रखने के लिए इसलिए आवश्यक है कि मान लीजिए कभी कोई आपदा आ जाए, जैसे कोरोना आ गया, तो कोरोना में जब लोग घर में बैठ गए तो लोगों को अनाज सरकार फ्री में दे रही नहीं दे रही है, ठीक है। इसलिए इसी याद रखना, नहीं तो लोग और गरीब हो जाएंगे, खाने के लिए भी मरने लगेंगे। तो उसका जब कोई आपदा भी आती है तो उस आपदा से लड़ने के लिए भी हमें खाद्य को स्टॉक में रखना पड़ता है। खाद्य सुरक्षा इसीलिए जरूरी है, ठीक है। यह लिखा है 1970 के दशक में खाद्य सुरक्षा का अर्थ था आधारित खाद्य पदार्थों की सदैव पर्याप्त उपलब्धता। अमर्त्य सेन, ये हमारे अर्थशास्त्र के जो है, ये क्या कहते हैं, इन्हें नोबेल, इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला है अर्थशास्त्र में, हमारे बहुत बड़े जाने माने अर्थशास्त्री हैं। तो अमर्त्य सेन के खाद्य सुरक्षा में एक नया आयाम जोड़ा और जो है हकदारियों के आधार पर खाद्य तक पहुंच पर जोर दिया। हकदारियों का अभिप्राय राज्य या सामाजिक रूप से उपलब्ध कराई गई अन्य पूर्तियों के साथ साथ उन वस्तुओं से है जिनका उत्पादन और विनिमय बाजार में किसी व्यक्ति द्वारा किया जा सकता है। तदुपरांत खाद्य सुरक्षा के अर्थ में काफी परिवर्तन हुआ है। खाद्य विश्व खाद्य शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ पंचानवे में यह घोषणा की गई थी कि व्यक्तिक मतलब व्यक्तिगत स्तर पे, पारिवारिक स्तर पर, क्षेत्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय और वैश्विक स्तर पर खाद्य सुरक्षा का अस्तित्व तभी है जब सक्रिय और स्वच्छ जीवन व्यतीत करने के लिए आहार संबंधी जरूरतों और खाद्य पदार्थों को पूरा करने के लिए पर्याप्त, सुरक्षित और पौष्टिक खाद्य तक सभी लोगों की भौतिक और आर्थिक पहुंच सदैव हो सके। अब इस परिभाषा को आप कहीं भी लिख सकते हैं तो आपको नंबर बहुत अच्छा खासा मिलेगा और यहाँ से निबंध भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अतिरिक्त घोषणा में यह भी स्वीकार किया गया था कि खाद्य तक पहुंच बढ़ाने, बढ़ाने में निर्धनता का उन्मूलन किया जाना परमावश्यक है। खाद्य तक पहुंच मतलब अनाज तक पहुंच के लिए गरीब को पहले अमीर होना पड़ेगा। गरीबी दूर करना बहुत जरूरी है, नहीं तो ये समस्या बनी रहेगी, ठीक है।
आगे लिखा है, किसी आपदा के समय खाद्य सुरक्षा कैसे प्रभावित होती है। किसी प्राकृतिक आपदा जैसे सूखे के कारण खाद्य की कुल उपलब्ध उपलब्ध उपज में गिरावट आ जाती है। जब कभी सूखा पड़ता है तो अनाज का उत्पादन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इससे प्रभावित क्षेत्र में खाद्य की कमी हो जाती है और खाद्य की कमी के कारण कीमतें बढ़ जाती हैं। कुछ लोग ऊंची कीमतों पर खाद्य पदार्थ नहीं खरीद सकते हैं। अगर यह आपदा अधिक विस्तृत क्षेत्र में आती है या अधिक लंबे समय तक बनी रहती है तो भुखमरी की स्थिति पैदा हो सकती है। व्यापक भुखमरी से अकाल की स्थिति भी बन सकती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। आगे लिखा है, अकाल के दौरान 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 बड़े पैमाने पर मौतें होती हैं और जो भुखमरी तथा विवश होकर दूषित जल या सड़े जो है भोजन के प्रयोग से फैलने वाली महामारियों और भुखमरी से उत्पन्न कमजोरी से रोगी के प्रति शरीर की प्रतिरोधी क्षमता में गिरावट के कारण ऐसा होता है, ठीक है। भारत में जो सबसे भयंकर अकाल पड़ा था वो 1943 का बंगाल का अकाल था। इस अकाल में भारत के बंगाल प्रांत में 30 लाख लोग मारे गए थे। तो हमारे इतिहास में बहुत सारे अकाल पड़े हैं, उन अकालों के बारे में हमें जानना है। बहुत सारे अकाल पड़े हैं, उन अकालों से बहुत लोग मारे गए थे, ये बात याद रखना, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये भुखमरी से पीड़ित लोग व्यक्ति हैं, आप इस मैप पे दिखाया गया है, ठीक है, कि लोग जो है उनका स्वास्थ्य खराब हो जाता है जब वो भुखमरी से प्रभावित होते हैं। लिखा है, क्या आपको मालूम है कि बंगाल के अकाल से सबसे अधिक कौन लोग प्रभावित हुए? गरीब लोग। चावल की कीमतों में भारी वृद्धि से खेतिहर मजदूर, मछुआरे, परिवहन कर्मी जो नाव चलाते हैं और अन्य अनियमित श्रमिक सबसे अधिक प्रभावित हुए। इस अकाल में सबसे अधिक वही मरे। तो जो लोग बहुत गरीब थे वो और गरीब होते चले गए, क्योंकि उन्हें अनाज भी नहीं मिला खाने के लिए, तो इन्हीं की संख्या मरती चली गई। सबसे ज्यादा यही लोग मरे थे जो गरीब होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिखा है कि जो है परियोजना कार्य भारत में अकाल संबंधी और भी कई मतलब सूचनाएं आप इकट्ठा कर सकते हैं और उनके बारे में पेपर में बार बार आता है, आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, लिखा है बंगाल, भारत में बंगाल जैसा अकाल पुनः कभी नहीं पड़ा, लेकिन यह चिंता का विषय है कि आज भी, अच्छा एक भी ये याद रखना, अकाल मतलब होता है सूखा, और सूखा के कारण ही अकाल पड़ता है, ठीक है। यह चिंता का विषय है कि आज भी अकाल जैसी स्थिति व्याप्त है और भूख के कारण लोग, कुछ लोगों की मृत्यु भी हुई है। प्राकृतिक आपदाओं और महामारियों के कारण भी खाद्य में भी कमी आ सकती है। उदाहरण के लिए कोविड नाइन्टीन महामारी का विपरीत प्रभाव पड़ा है। लोगों के आवागमन पर और वस्तुओं और सेवाओं पर प्रतिबंध लगाया गया, जिससे आर्थिक गतिविधि प्रभावित हुई। अतः किसी भी देश में खाद्य सुरक्षा आवश्यक होती है ताकि सदैव खाद्य की उपलब्धता सुनिश्चित की जा सके। तो याद रखना, कभी भी जब है अकाल जब पड़ता है, कुछ पड़ता है, तो इसलिए हमें खाद्य को इकट्ठा करके रखने की जरूरत पड़ती है, जिससे अगर कभी भी समस्या आए तो हमारे लोगों को खाना उपलब्ध हम करा सकें, खासकर गरीब लोगों को, ठीक है।
क्योंकि अकाल प्राकृतिक आपदाओं से सबसे अधिक गरीब लोग ही मारे जाते हैं, ये भी याद रखना, हर तरह से बेचारे वही परेशान होते हैं। लिखा है खाद्य असुरक्षा, असुरक्षित कौन है? खाद्य असुरक्षित कौन है हमारे देश में? तो लिखा है यदि भारत में लोगों का एक बड़ा वर्ग खाद्य और पोषण की दृष्टि से असुरक्षित है, परंतु इससे अधिक प्रभावित लोगों में निम्नलिखित शामिल हैं। भूमिहीन जो थोड़ी बहुत या नग्न भूमि पर निर्भर हैं, तो भूमिहीन लोग असुरक्षित हैं। किससे? खाद्य असुरक्षा से। पारंपरिक दस्तकार असुरक्षित हैं। पारंपरिक सेवाएं प्रदान करने वाले लोग हैं जो घरों में काम करते हैं। अपना छोटा मोटा काम करने वाले कामगार और निराश्रित और भिखारी लोग सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं। शहरी क्षेत्रों में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित वे परिवार हैं जिनके कामकाजी सदस्य प्रायः कम वेतन वाले व्यवसायों और अनियत श्रम बाजार में काम करते हैं। ये कामगार अधिकतर मौसमी कार्यों में लगे हैं और उनको उतनी कम मजदूरी दी जाती है कि वह मात्र जीवित रह सकते हैं। तो ऐसे वर्ग शहरों में रहते हैं, इनको भी खास सुरक्षा की आवश्यकता होती है। ठीक है, आगे लिखा है खाद्य पदार्थ खरीदने में असमर्थता के कारण सामाजिक संरचना भी खाद्य की दृष्टि से असुरक्षा में भूमिका निभाती है। अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियां और अन्य पिछड़ी जातियों के कुछ वर्गों, इनमें से निचली जातियां का या तो भूमि का आधार कमजोर होता है या फिर उनकी भूमि की उत्पादकता बहुत कम होती है। ठीक है, तो उनके लिए भी खाद्य सुरक्षा बहुत जरूरी है। वे खाद्य की दृष्टि से शीघ्र असुरक्षित हो जाते हैं। वे लोग भी वे लोग भी खाद्य की दृष्टि से सर्वाधिक असुरक्षित होते हैं जो प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित होते हैं। तो जहाँ प्राकृतिक आपदाएं बाढ़, सूखा, भूकंप, सुनामी ज्यादा आती है, चक्रवात ज्यादा आते हैं, वो लोग हमेशा खाद्य से असुरक्षित महसूस करते ही हैं। ठीक है, और जिन्हें काम की तलाश में दूसरी जगह पर जाना पड़ता है, ये इनको भी जरूरत पड़ती है। कुपोषण से सबसे अधिक महिलाएं प्रभावित होती हैं, तो महिलाओं को भी बहुत जरूरी है खाद्य सुरक्षा में लाना। यह गंभीर चिंता का विषय है क्योंकि इससे अजन्मे बच्चे को भी वो जो है कुपोषण का खतरा रहता है। तो जो बच्चा जन्म लेगा वो भी कुपोषित हो जाएगा अगर माँ कुपोषित है तो। खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त आबादी का बड़ा भाग गर्भवती और दूध पिला रही महिलाओं और पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों का है। देश के कुछ क्षेत्रों जैसे आर्थिक रूप से पिछड़े राज्य जहां पर अधिक गरीबी है, आदिवासी और सुदूर क्षेत्र में दूर दराज क्षेत्र, प्राकृतिक आपदाओं से बार बार प्रभावित होने वाले क्षेत्र आदि में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित लोगों की संख्या आनुपातिक रूप से अधिक है। वास्तव में उत्तर प्रदेश, पूर्वी और दक्षिण पूर्वी हिस्से, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ भागों में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित लोगों की संख्या सबसे अधिक है। तो आप इस मैप के माध्यम से अब मतलब इसे को मैप के माध्यम से देख करके अब आपको पता लग गया होगा कि सबसे अधिक खाद्य से खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित लोग और कहाँ पाए जाते हैं।
लिखा है राष्ट्रीय स्वास्थ्य और पारिवारिक सर्वेक्षण के उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे के अनुसार भारत में ऐसी महिलाएं और बच्चों की संख्या 11 करोड़ से अधिक थी। ठीक है, जो कुपोषित हैं, जो खास खाद्य असुरक्षा में आती हैं। भुखमरी खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित को इंगित करने वाला एक दूसरा पहलू है। भुखमरी गरीबी का एक अभिव्यक्ति मात्र है नहीं है, या गरीबी गरीबी लाती है, या इस तरह खाद्य की दृष्टि से सुरक्षित होने से वर्तमान भुखमरी समाप्त तो हो जाती है और भविष्य में भुखमरी का खतरा कम हो जाता है। और भुखमरी के दीर्घकालिक और मौसमी आयाम होते हैं। दीर्घकालिक भुखमरी मात्रा या गुणवत्ता के आधार पर अपर्याप्त आहार ग्रहण करने के कारण होती है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताई गई है और यह क्वेश्चन आईएएस में पूछा भी गया था। आगे लिखा है, गरीब लोग अपनी अत्यंत निम्न आय और जीवित रहने के लिए खाद्य पदार्थ खरीदने में असक्षम होते हैं, इसीलिए उनके लिए खतरा ज्यादा हो जाता है के कारण दीर्घकालीन भुखमरी से ग्रस्त होते हैं, क्योंकि लंबी भुखमरी जो है उनको सताए रहती है। मौसमी भुखमरी फसल उपजाने और काटने के चक्र से संबंधित है। जब फसल पैदा की जाती है और जब फसल कट जाती है उसके बीच में मौसमी भुखमरी होती है जो अस्थायी होती है। यह ग्रामीण क्षेत्रों की कृषि क्रियाओं की मौसमी प्रकृति के कारण तथा नगरीय क्षेत्रों में अनियमित श्रम के कारण होती है। जैसे बरसात के मौसम में अनियत निर्माण श्रमिक को काम कम काम रहता है। इस तरह की भुखमरी तब होती है जब कोई व्यक्ति पूरे वर्ष काम पाने में असक्षम रहता है। आगे लिखा है जो है यहाँ पर एक सारणी दी गई है, भारत में मौसमी और साथ ही दीर्घकालीन भुखमरी के प्रतिशत में लगातार गिरावट आ रही है। इस चीज को यहाँ पर दिखाया गया है ग्रामीण क्षेत्रों में और शहरी क्षेत्रों में कि लगातार जो है आप देख सकते हैं ग्रामीण मौसमी और दीर्घकालीन गरीबी में वो भुखमरी में लगातार गिरावट हमें देखने को मिल रही है। स्वतंत्रता के बाद खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर होना भारत का लक्ष्य रहा। जब हमारा देश आजाद हो गया तो खाद्यान्न में आत्मनिर्भर होने के लिए भारत लक्ष्य रखा था और सुना होगा आप लोगों ने हरित क्रांति लाई गई थी। तो हरित क्रांति क्यों लाई गई थी? खाद्य उत्पादन के लिए, जिससे खाद्य भोजन सब तक पहुंच सके। लिखा है स्वतंत्रता के पश्चात भारतीय भारतीय नीति निर्माताओं ने खाद्यान्नों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के सभी उपाय किए। भारत ने कृषि में एक नई रणनीति अपनाई जिसकी परिणति हरित क्रांति में हुई और विशेषकर गेहूं और चावल के उत्पादन में। तो हरित क्रांति जब आई थी तो गेहूं और चावल के उत्पादन में इसे सबसे अधिक सफलता प्राप्त की। तत्कालीन उस समय की प्रधानमंत्री जो है श्रीमती इंदिरा गांधी ने जुलाई 1968 में गेहूं की क्रांति शीर्षक से एक विशेष डाक टिकट जारी कर कृषि के क्षेत्र में हरित क्रांति के प्रभावशाली प्रगति को आधिकारिक रूप से दर्ज किया। गेहूं की सफलता के बाद चावल के क्षेत्र में भी इस सफलता की पुनरावृत्ति हुई। बहरहाल अनाज की उपज में समानुपातिक नहीं हुई, मतलब गेहूं ज्यादा प्रगतिशील, मतलब ज्यादा उत्पादन हुआ और चावल का थोड़ा कम हुआ, क्योंकि चावल क्षेत्र में बाढ़ आती है तो बाढ़ का थोड़ा सा चावल प्रभावित हो गया। उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वृद्धि हुई, जो कि जो है कितना हुआ, तो ये आंकड़ा दिया गया, ये आंकड़े पुराने हो चुके हैं तो इनको अब हमें देखने की जरूरत नहीं है, नए आंकड़े के साथ हमें रहना है। लिखा है भारत में खाद्य सुरक्षा, लिखा है सत्तर के दशक में हरित क्रांति के आने के बाद से मौसम की विपरीत दशाओं के दौरान भी देश में अकाल नहीं पड़ा है। क्यों? कि हमने बहुत सारी व्यवस्था ऐसा कर लिया है कि अकाल पड़ने पर भी हम तैयार रहते हैं और हमारे पास भारत में खाद्य सुरक्षा के लिए बहुत सारे काम किए गए हैं। देश भर में उपजाई जाने वाली विविध फसलों के कारण भारत पिछले तीस वर्षों के दौरान खाद्यान्नों के मामले में आत्मनिर्भर बन गया है। सरकार द्वारा सावधानीपूर्वक तैयार की गई खाद्य सुरक्षा व्यवस्था के कारण देश में खराब मौसम परिस्थितियों के बावजूद अथवा किसी अन्य कारण से अनाज की उपलब्धता और भी सुनिश्चित मतलब सुरक्षित हो चुकी है, सुनिश्चित हो चुकी है। आज देखो सबको फ्री में अनाज भी मिल रहा है, कम से कम अस्सी करोड़ परिवारों को भी। तो हम बहुत आगे निकल चुके हैं अब। आगे लिखा है इस व्यवस्था के दो घटक हैं। पहला बम्फर स्टॉक, हमने बहुत सारा स्टॉक बना के रखा है अनाज का। दूसरा सार्वजनिक वितरण प्रणाली। तो इन दोनों के माध्यम से अब हम लोगों तक अनाज बहुत आसानी से पहुंचा दे रहे हैं। ठीक है, देख सकते हैं यह आंकड़ा दिया गया है, भारत में अनाज उत्पादन का आंकड़ा दिया गया है टन में। तो उन्नीस सौ साठ इकसठ में इतना था, अस्सी के करीब था, आज इक्कीस बीस इक्कीस में कितना हो गया है, तीन सौ तीन टन हो गया है। तो लगातार उत्पादन में हमें वृद्धि देखने को मिली है, आप ये देख सकते हैं। ठीक है, आगे लिखा है, लिखते लिखे हैं अब जो है बफर स्टॉक क्या होता है, जहां हम अनाज गोदामों में रखते हैं उसे कहते हैं। तो बफर स्टॉक जो है भारतीय खाद्य निगम के माध्यम से सरकार द्वारा अधिप्राप्त अनाज, गेहूं, चावल का भंडार होता है। भारतीय खाद्य निगम अधिशेष उत्पादन करने वाले राज्यों में किसानों से गेहूं और चावल खरीदता है। जो जो एमएसपी पर गेहूं खरीदा जाता है, चावल खरीदा जाता है, कौन खरीदता है? उसे भारतीय खाद्य निगम द्वारा खरीदा जाता है और किसानों को उनकी फसल के के लिए पहले से घोषित कीमतें दी जाती हैं, जिसे हम एमएसपी कहते हैं। इस मूल्य को न्यूनतम समर्थित मूल्य कहते हैं, जिसे हम एमएसपी कहते हैं, बार बार बता रहा हूं। इन फसलों के उत्पादन को प्रोत्साहित देने के लिए मतलब बुआई के मौसम के पहले सरकार न्यूनतम समर्थन कीमत घोषित कर देती है। मतलब जब बुआई शुरू होती है तभी ये मूल्य घोषित कर दिया जाता है, जिससे किसानों को और ज्यादा सुविधा हो। खरीदे हुए अनाज खाद्य भंडारों में रखे जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि सरकार सरकार जो है बफर स्टॉक क्यों बनाती है? क्योंकि आपदा से लड़ने के लिए। ठीक है, ऐसा कमी वाले क्षेत्रों में और अनाज समाज के गरीब वर्गों में बाजार कीमत से कम कीमत पर अनाज के वितरण के लिए किया जाता है। ठीक है, इस कीमत को निगम कीमत भी कहते हैं और यह खराब मौसम में या फिर आपदा काल में अनाज की कमी की समस्या हल करने में भी मदद करता है। इसलिए जो है बफर स्टॉक रखा जाता है। और आपके घरों में भी, आपकी मम्मियों में भी बहुत सारा अनाज छुपा के रखती हैं कि जब कभी आपदा, कोई मेहमान आ जाए, कोई आपदा आ जाए तो उसको हम निकाल करके उपयोग कर सकें।
सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या होती है, इसे हम पीडीएफ कहते हैं। भारतीय खाद्य निगम द्वारा अधिप्राप्त अनाज को सरकार विनियमित राशन दुकानों के माध्यम से समाज के गरीब वर्गों में वितरित करती है, इसे सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस कहते हैं। ठीक है, अब अधिकांश क्षेत्रों जैसे गांवों, कस्बों, शहरों में राशन की दुकानें हैं। देश भर में लगभग साढ़े पाँच लाख राशन की दुकानें हैं। राशन की दुकानों में जिन्हें उचित दर वाली दुकानें कहा जाता है, वहाँ पर खाद्य चीनी मतलब चीनी खाद्य, खाना पकाने के लिए मिट्टी के तेल का भंडार होता है। ये सब बाजार कीमत से कम कीमत पर लोगों को बेचा जाता है। राशन कार्ड रखने वाले कोई भी परिवार प्रतिमाह इनकी एक अनुबंधित मात्रा 35 किलोग्राम अनाज, 5 लीटर मिट्टी का तेल, ये सब पहले मिलता था, अब थोड़ा सा परिवर्तित हो गया है, अब तो फ्री मिलने लगा है, बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आप देख सकते हैं ये राशन की दुकान है जहाँ पर लोग लाइन लगा करके राशन लेते हैं, ठीक है, और राशन कार्ड सबका बनता है। आगे लिखा है, भारत में राशन व्यवस्था की शुरुआत बंगाल के अकाल के पृष्ठभूमि में 1940 के दशक में हुई। हरित क्रांति से पूर्व भारी खाद्य संकट के कारण 60 के दशक के दौरान राशन प्रणाली पुनर्जीवित की गई। गरीबी के उच्च स्तरों को ध्यान में रखते हुए 70 के दशक के माध्यम जो है एनएसएसओ की रिपोर्ट के अनुसार खाद्य संबंधी तीन महत्वपूर्ण अंतर्क्षेप कार्यक्रम आरंभ किए गए। सार्वजनिक वितरण प्रणाली पहले से ही चल रही थी, लेकिन उसे और मजबूत किया गया। एकीकृत बाल विकास सेवा शुरू किया गया और काम के बदले अनाज कार्यक्रम शुरू किया गया था 1970, 77 और 78 में। इन वर्षों में कई नए कार्यक्रम शुरू किए गए और कार्यक्रमों को चलाने के बढ़ते अनुभव के आधार पर अन्य कार्यक्रमों का पुनर्गठन किया गया। वर्तमान में अनेक गरीब गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम चल रहे हैं और सबका लक्ष्य क्या है? गरीबी दूर करना, लोगों को जो है भोजन देना। तो प्रधानमंत्री जो पोषण अभियान चल रहा है ये भी उसका एक भाग है आज वर्तमान में। आगे लिखा जो अधिकतर ग्रामीण क्षेत्रों में है, इसमें इनमें से अस्पष्ट घटक खाद्य भी है, जहां सार्वजनिक वितरण प्रणाली दोपहर का भोजन जिसे मिड डे मील कहते हैं, आज मिड डे मील का नाम क्या हो गया है? प्रधानमंत्री पोषण अभियान। आज विशेष रूप से खाद्य की दृष्टि से सुरक्षा के कार्यक्रम हैं। अधिकतर पीएपी भी खाद्य सुरक्षा बढ़ाते हैं। रोज रोजगार कार्यक्रम गरीबों की आय में बढ़ोतरी कर खाद्य सुरक्षा को में बड़ा में बड़ा बड़ा योगदान देते हैं। ठीक है, आगे लिखा है सार्वजनिक वितरण प्रणाली की वर्तमान स्थिति क्या होती है, वर्तमान क्या स्थिति है? तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने की दिशा में भारत सरकार द्वारा सर्वाधिक महत्वपूर्ण कदम है। प्रारंभ में यह प्रणाली सबके लिए थी और निर्धनों और गैर निर्धनों के बीच कोई भेदभाव नहीं किया जाता था, लेकिन बाद के वर्षों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो है को अधिक दक्ष और अधिक लक्षित बनाने के लिए संशोधित किया गया। उन्नीस सौ बानवे में देश के 1700 ब्लॉकों में संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो है आरपीडीएस शुरू की गई। इसका लक्ष्य दूरदराज और पिछड़े क्षेत्रों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली से लाभ पहुंचाना था। जून उन्नीस सौ सत्तानवे से सभी क्षेत्रों के में गरीबी, गरीबों को लक्षित करने के लिए सिद्धांत को अपनाने के लिए इस पर जोर दिया गया। ठीक है, लक्षित किया गया। लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली को प्रारंभ की गई। यह पहला मौका था जब निर्धनों और गैर निर्धनों के लिए विभेदक कीमत नीति अपनाई गई, मतलब दोनों के लिए अलग अलग की मतलब कीमत अपनाई गई। इसके अलावा 2000 में जो विशेष योजनाएं चली, अंत्योदय अन्न योजना, अन्नपूर्णा योजना प्रारंभ की गई। ये भी इसका भी उद्देश्य था लोगों को अनाज उपलब्ध कराना। ये योजनाएं क्रमशः गरीबों में भी सर्वाधिक गरीब, जो गरीब में सबसे अधिक गरीब है उनको, और दीन वरिष्ठ गरीब समूह में लक्षित की गई। इन दोनों योजनाओं का संचालन सार्वजनिक वितरण प्रणाली के वर्तमान नेटवर्क से जोड़ दिया गया। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं का वर्णन आगे किया गया है। ठीक है, यहाँ लिखा है भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हजार तेरह। तो भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत खाद्य और पोषण संबंधी सुरक्षा सस्ती कीमतों पर उपलब्ध कराई जा सके ताकि मानव गरिमामय जीवन निर्वाह कर सके। इस अधिनियम के तहत 75% ग्रामीण जनसंख्या और 50% शहरी जनसंख्या को योग्य परिवार में वर्गीकृत किया गया, जिससे जो है लोगों को अनाज आसानी से मिल सके। ठीक से कमी वाले क्षेत्रों में खाद्य सुरक्षा के माध्यम से अकाल भुखमरी की व्यापकता को रोकने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसके अतिरिक्त आमतौर पर निर्धन परिवारों के पक्ष में कीमतों का संशोधन होता रहा। न्यूनतम समर्थन कीमत और अधिप्राप्ति से खाद्यान्नों के उत्पादन की वृद्धि में योगदान दिया तथा कुछ क्षेत्रों में किसानों की आय भी की सुरक्षा भी प्रदान हो गई। तथापि सार्वजनिक वितरण प्रणाली को अनेक आधारों पर कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ा, मतलब इसकी आलोचना भी बहुत जगह पे हुई। अनाजों से ठसाठस भरे अन्न भंडारों के बावजूद भूखमरी की घटनाएं हो रही हैं। एफ सी आई के भंडार अनाज से भरे हैं, वहीं अनाज सड़ रहा है तो कुछ स्थानों पर चूहे अनाज खा रहे हैं, तो उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा विरोधाभास भी हुआ है कि लोग भूखमरी के शिकार भी हैं, लेकिन लोग हैं लोग अनाजों से नहीं पा रहे हैं, उसको चूहे खा रहे हैं। ठीक है, आगे लिखा है वर्ष 2014 में एफ सी आई के पास गेहूं और चावल का भंडार पैंसठ दशमलव दो करोड़ टन था, जो न्यूनतम बफर प्रतिमान से बहुत अधिक था। फिर भी यह बम्पर स्टॉक प्रतिमानों से लगातार ऊंचा बना रहा। सरकार द्वारा शुरू की गई विभिन्न योजनाओं के अधीन जो है खाद्यान्नों के वितरण के द्वारा स्थिति में सुधार हुआ। अनाज वितरण से हालात सुधरे हैं। इस बात का इस बात पर आम सहमति की बफर स्टॉक का उच्च स्तर बेहद वांछनीय है और यह बर्बादी भी है। ठीक है, आगे लिखा है कि विशाल खाद्य भंडार का बर्बादी और अनाज की गुणवत्ता में ह्रास के अतिरिक्त उच्च रख रखाव लागत के लिए भी जिम्मेदार है। न्यूनतम समर्थन कीमत को कुछ वर्षों के लिए स्थिर रखने पर निर्भर, निर्भरता से मतलब गंभीरता से विचार करना चाहिए, इस पर भी सरकार को ध्यान देना होगा। आगे लिखा है, वर्धित न्यूनतम समर्थित कीमत पर अनाज की अधिक खरीदारी प्रमुख अनाज उत्पादन राज्यों जैसे पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश की ओर डाले गए दबाव का नतीजा है। मतलब कि जो हमारे यहाँ न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो इसी राज्यों के दबाव के कारण शुरू हुआ। इसके अलावा चूंकि खरीद खरीदी हुई समृद्ध मतलब समृद्ध क्षेत्रों पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और कुछ सीमा तक पश्चिमी बंगाल में मुख्य रूप से दो फसलों गेहूं और चावल तक सीमित है। न्यूनतम समर्थित कीमत में वृद्धि ने विशेष विशेषतः खाद्यान्नों के अधिशेष वाले राज्यों के किसानों को अपनी भूमि पर मोटे अनाजों की खेती मतलब समाप्त कर गेहूं और मतलब धान और गेहूं उपजाने के लिए प्रेरित किया है। ठीक है, ये भी हुआ है। जबकि मोटे अनाज गरीबों का प्रमुख भोजन है। धान की खेती के लिए सघन सिंचाई से पर्यावरण और जलस्तर में गिरावट भी आई है, ऐसा भी हुआ है क्योंकि जलस्तर कम होता गया है, जिससे इन राज्यों में कृषिगत विकास को बनाए रखने में खतरा उत्पन्न हो गया है। ठीक है, आगे लिखा है, न्यूनतम समर्पित कीमत के बढ़ने से सरकार की खाद्यान्नों की वसूली अनुरक्षित लागत बढ़ जाती है और एफसीआई की बढ़ती परिवहन और भंडार लागत से इसे और बढ़ा दिया है। तो अगर ज़्यादा न्यूनतम समर्थित मूल्य से अगर किसान अनाज, सरकार अनाज लेगा तो उससे महंगाई क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ठीक है, यह देख सकते हैं यहाँ पर जो है अनाज भंडारों में ले जाते हैं किसानों के खेतों से, उसी को एक फोटो दिखाया गया है। आगे लिखा है, नगरीय भारत में प्रति व्यक्ति प्रति माह अनाज चावल की खपत जो है चार दशमलव जो है सात एक किलोग्राम से घट करके चार दशमलव चार नौ किलोग्राम दो हजार ग्यारह बारह में हो गई थी। अब तो और ज़्यादा कम हो गई होगी। ठीक है, उसी के बारे में यहाँ पे एक आंकड़ा दिया गया है। आगे लिखा है, पीडीएस डीलर अधिक लाभ कमाने के लिए अनाज को खुले बाजार में बेचना, राशन दुकानों में घटिया अनाज बेचना, दुकान कभी कभार खोलना जैसे जो है अपचार भी हैं करते हैं। राशन दुकानों में घटिया किस्म के अनाज का पड़ा रहना आम बात है, क्योंकि घपला यहाँ पर भ्रष्टाचार भी होता है जो कि बिक नहीं पाता है। यह एक बड़ी समस्या साबित हो रही है। जब राशन की दुकानों दुकानें इन अनाजों को बेच नहीं पाती हैं तो एफसीआई के गोदाम में अनाज का विशाल स्टॉक जमा हो जाता है। मतलब जब ये अनाज नहीं बिकता है तभी अनाज वहाँ पर मतलब उसमें स्टॉक में जमा रह जाता है। हाल के वर्षों में एक और कारण से सार्वजनिक वितरण प्रणाली में गिरावट आई है। पहले प्रत्येक परिवार के पास निर्धन या गैर निर्धन राशन कार्ड था, जिसे एपीएल बीपीएल, जिसमें चावल, गेहूं, चीनी आदि वस्तुओं का एक निश्चित कोटा होता था। ये प्रत्येक परिवार को एक समान निम्न कीमत पर बेचे जाते थे। ठीक है, लिखा है आप आज आप जो तीन तीन प्रकार के कार्ड और कीमतों की श्रृंखला देखते हैं, पहले या नहीं थी। बड़ी संख्या में परिवार राशन की दुकानों से अनाज खरीद सकते थे। हाँ, उनका कोटा निश्चित था। इनमें निम्न आय वर्ग के परिवार शामिल थे, जिनकी आय निर्धन रेखा से नीचे के परिवार की आय से थोड़ी ही अधिक थी। अब तीन भिन्न कीमतों वाले टीपीडीसीएससी व्यवस्था में निर्धनता रेखा से ऊपर वाले किसी भी परिवार को राशन दुकान पर बहुत कम कीमत पर मिल जाती है, लेकिन अब ये व्यवस्था भी खत्म हो चुकी है, अब बिल्कुल फ्री में मिलता है। ठीक है, आगे लिखा है सहकारी समितियों की खाद्य सुरक्षा में क्या भूमिका होती है, जो कारपोरेट सोसाइटियों की। भारत विशेषकर देश के दक्षिणी और पश्चिमी भागों में सहकारी समितियां भी खाद्य सुरक्षा में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, जो हमारा दक्षिणी भारत है और जो आपका पश्चिमी भारत है। सहकारी समितियां निर्धन लोगों को खाद्य की बिक्री के लिए कम कीमत वाली दुकानें खोलती हैं। उदाहरण स्वरूप तमिलनाडु में जिनकी राशन की दुकानें हैं, जितनी राशन की दुकानें हैं, उनमें से करीब चौरानवे परसेंट सहकारी समितियों के माध्यम से चलाई जा रही हैं। तो कॉर्पोरेट सोसाइटी के माध्यम से ये चीजें हो रही हैं। दिल्ली में मदर डेयरी उपभोक्ताओं को दिल्ली सरकार द्वारा निर्धारित निर्धारित नियंत्रित दरों पर दूध और सब्जियां उपलब्ध कराने में तेजी से प्रगति कर रही हैं। गुजरात में दूध और दुग्ध उत्पादों में अमूल एक और सफल सहकारी समिति का उदाहरण बन गया है, जो है इसने देश में श्वेत क्रांति ला दी है। देश के विभिन्न भागों में कार्यरत सहकारी समितियों के और अनेक उदाहरण मिले हैं, जिन्होंने समाज के विभिन्न भागों के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करा दी है। आगे लिखा है, इसी तरह महाराष्ट्र में एकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस ने विभिन्न क्षेत्रों में अनाज बैंकों बैंकों की स्थापना के लिए गैर सरकारी संगठनों के नेटवर्क में सहायता की है। एडीएस और गैर सरकारी संगठनों के लिए खाद्य सुरक्षा के विषय में प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण कार्यक्रम भी मतलब कराया जा रहा है। अनाज बैंक अब धीरे धीरे महाराष्ट्र के विभिन्न भागों में खुलते जा रहे हैं। अनाज बैंकों की स्थापना गैर सरकारी संगठनों के माध्यम से उन्हें फैलाई और खाद्य सुरक्षा पर सरकार की नीति को प्रभावित करने में जो है एडीएस की कोशिश रंग ला रही है। एडीएस अनाज बैंक कार्यक्रम को एक सफल और नए प्रकार से खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम के द्वारा उनको स्वीकृति भी मिल रही है। या निष्कर्ष रूप में देखते हैं, लिखा है कि किसी देश की खाद्य सुरक्षा तब सुनिश्चित होती है जब उसके सभी नागरिकों को पोषण भोजन उपलब्ध हो, सभी व्यक्तियों के पास स्वीकार गुणवत्ता के खाद्य खरीदने की सामर्थ्य हो, मतलब पैसा हो, और भोजन तक पहुंच में कोई अवरोध नहीं हो। ये निष्कर्ष कह रहा है। निर्धनता रेखा से नीचे रह रहे लोग खाद्य की दृष्टि से सदैव ही असुरक्षित रह सकते हैं, जबकि संत जबकि जबकि संपन्न लोग भी आपदाओं के समय खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित हो सकते हैं। जब कोई आपदा आ जाती है तो अमीर लोग भी प्रभावित होते हैं।
यद्यपि भारत में लोगों का एक बड़ा वर्ग जो है खाद्य और पोषण तत्वों की असुरक्षा से ग्रस्त है, सबसे अधिक प्रभावित समूह ग्रामीण क्षेत्रों में भूमिहीन और गरीब परिवार, बहुत कम वेतन वाले कार्यों में लगे लोग और शहरी क्षेत्रों के मौसमी कार्यों में लगे अनियत श्रमिक हैं। देश के कुछ क्षेत्रों में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित लोगों की बड़ी संख्या तुलनात्मक रूप से बहुत अधिक है, जैसे आर्थिक रूप से पिछड़े राज्यों में जहां बहुत अधिक गरीबी है, जनजातीय वाले और दूर दराज वाले क्षेत्रों में और ऐसे क्षेत्रों में जहां प्राकृतिक आपदाएं आती रहती हैं। समाज के सभी वर्गों के लिए खाद्य की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए भारत सरकार ने सावधानीपूर्वक खाद्य सुरक्षा प्रणाली तैयार की है और इनके दो घटक हैं, एक बफर स्टॉक और एक सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जिसके माध्यम से लोगों को अनाज मिल रहा है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अतिरिक्त कई निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रम भी शुरू किए गए हैं, जिनमें खाद्य सुरक्षा का घटक भी शामिल है। इनमें से वे कुछ कार्यक्रम हैं: एकीकृत बाल विकास सेवाएं, काम के बदले अनाज, दोपहर का भोजन, अंत्योदय अन्न योजना आदि भी योजनाएं हैं। खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराने में सरकार की भूमिका के अतिरिक्त अनेक सहकारी समितियां और गैर सहकारी समिति संगठन भी हैं जो इस दिशा में तेजी से काम कर रहे हैं। तो खाद्य सुरक्षा के संदर्भ में भारत सरकार लगातार काम कर रही है और लोगों तक फ्री में अनाज उपलब्ध करा रही है। यह कुछ क्वेश्चन है, इसको आप देख लीजिएगा। बाकी इसके क्वेश्चन मैं अलग से कराऊंगा। वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा। कहीं कोई डाउट होता है कमेंट करके जरूर पूछेगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.